हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, चाहे आदमी कितना ही बुरा हो, हम ज़िंदगी में उम्मीद ये करते हैं कि कम से कम वो एक काम तो अच्छा करेगा। तो यहाँ पे हरियाणा सरकार से बहुत सारे अच्छे काम किए भी होंगे, लेकिन अब कोई तो एक अच्छा काम और कर दो साहब जी। ये क्या है पूरा मामला, यदि आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखिएगा आगे। और दोस्तों, लाइक नहीं किया है, चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हर रोज़ सही समय पर सही अपडेट मिलती रहेगी। तो दोस्तों, अपना तो आपको पता ही है भाई, रोज़गार का मामला है, बेरोज़गार का मामला है। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें और भी आती हैं, लेकिन यहाँ पे हम रोज़गार के ऊपर, बेरोज़गारी के ऊपर बात कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से कोई ऐसी एक भी भर्ती नहीं होगी जो बिना कोर्ट केस के कंप्लीट हो गई होगी, जो आसानी से कि बच्चों को भी लगा हाँ भाई आज तक मेरे हिसाब से जो हरियाणा में भर्ती हुई है कोई बच्चा सेटिस्फाई नहीं हुआ होगा, नहीं हुआ होगा। आप जो आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप मुझे भर्तियों के मामले में कोई एक अच्छा काम भाई इनके रूल रेगुलेशन पहली बार में ही समझ में आ गए हो, पहली बार में ही रूल बहुत अच्छे बना दिए हो, या मतलब जो भी आपके दिमाग में चल रही है ना भाई ये हमारी सरकार ने ये चीज़ बहुत अच्छी करी है और पहली बार में ही करी है, आप रोज़गार के मामले में COMMENT ज़रूर करना। तो यहाँ पर दोस्तों लगातार जो भर्तियाँ हैं, जो पुरानी भर्तियाँ हैं, उनको खदेड़ा जा रहा है और उनकी जांच वाँच करके उनमें कमी निकल के आ रही है सामने। अब ये कमी कहें या गलती कहें या क्या कहें या भ्रष्टाचार कहें, ये समझ से बाहर है, लेकिन लास्ट में भर्ती में कमी निकलती है और उसको फिर दोबारा नए सिरे से करने के आदेश है वो कोर्ट दे देती है। बारह सौ उनसठ जेबीटी की नियुक्ति अवैध, तीन माह में हटाकर नहीं भर्ती करें। तो टीचर की भर्ती का, जेबीटी भर्ती का मामला है, जेबीटी भर्ती नहीं तो आ ही नहीं रही है। यहाँ पे पुराने वाले हैं वो भी यहाँ पे हटा दिए गए। तीन महीने में <coughs> इनको हटाया भी जाएगा और फिर दोबारा से भर्ती भी की जाएगी। नए फॉर्म नहीं मांगे जाएंगे, जो पुराने वाले बच्चे हैं उन्हीं से इस प्रोसेस को कंप्लीट किया जाएगा। इनमें समस्या क्या है वो आपको शॉर्टकट में बता देता हूँ मैं। जेबीटी की भर्ती निकली थी एक, ठीक है, 2011 के आसपास, और वो भर्ती कंप्लीट नहीं हुई 2011 में। 2012 में फिर एचटेट हुआ, होना था एचटेट 2012 में, लेकिन वो नहीं हुआ। 2013 में हुआ फिर एचटेट। और फिर एलिजिबिलिटी में दिक्कत आ गई कि भाई हम 2011 तक को ही वैलिड माने या 2012 तक को ही वैलिड माने, और सरकार का ये कहना था 2013 में जो एच टेट करा था वो 12 के नाम का था। इस तरीके से उलझ गया था सिस्टम। उस टाइम तो भर्ती कंप्लीट कर दी किसी तरीके से, लेकिन अब दोबारा से जो वेरिफिकेशन की गई, हाई कोर्ट में केस चलता रहा और इस तरीके से अब ये चीज़ें सामने आई है कि दोबारा से आदेश दिए हैं कि भर्ती की दोबारा जांच करो और प्रोसेस है वो दोबारा से करो ताकि किसी के साथ कोई गलत या गलत तरीके से कोई भी भर्ती ना हो, आ, रूल के गड़बड़ी से कोई भर्ती ना हो। दोस्तों भाई कुछ भी कहें, लेकिन समस्या जो परेशानी है वो बेरोजगार को ही आती है। जो सेलेक्टेड है उसको भी परेशानी होती है आजकल सरकार में, और अनसेलेक्टेड है उसको भी परेशानी हो रही है। आपकी जो भी राय है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आप किस चीज़ का शिकार हुए हैं वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।